आज हम पढ़ेंगे इंदी विसर कि वर्म सष्ट के दिये हैं और पाथ का नाम है इड़न, इनके लेख़त है संजीर बच्चों इस कहानी के पहले कुछ पंखियां जितनी हैं जिसके माध्यम से हमें को शमझाने की कोशिज की गई है तो आज हम इन पंखियों के अर्थ को समझेंगें तो देखियां क्या दिखावा है कि बुद्धी ना हाँ विकाय, बुद्धी ना चोर चुरा यानि कि बुद्धी जो है वो किसी भी दुकान पे या वाजार में विक्ता नहीं है दूसरा लाइब है बुद्धी ना चोर चुरा बुद्धी को कोई भी चोर चुरा नहीं सकता है बुद्धी चले जग सांग चंपे सकर जवां अर्था जब लोगों में बुद्धी आ जाती है लोगों सारे ज्यान प्राप कर लेते हैं बहुत शिक लेते हैं तो उनका चाहों तरफ नाम होता है, मान सम्मान बर जाता है, लोग उन्हें उनकी प्रसंसा करते हैं, प्यार करते हैं, एक अच्छा हिसान मानते हैं आगे देखें, बुध्धी ना बातो भूया, नहीं तो बुरी नहीं है इसलिए कहा गया है, कि बुध्धी को कभी बान के लिए रखना चाहिए, बान करने रखना चाहिए, का मतलब है कि बुध्धी हमें हर कुछ न कुछ न कुछ नया सीखना चाहिए, अपने बुध्धी का ब्रयोग करना चाहिए, बुध्धी से काम लेना चाहिए जो इंसान दूसरे के भरोसे में रहते हैं, अपने बुद्धी खर्च नहीं करते हैं, अपने दिमाद से काम नहीं लेते हैं, वो कभी जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते हैं, उनकी उल्लती नहीं होती है तो बच्चों इन कवनुद्धियों का हमने अर्थ समझा, लेकि ये विदन कहानी जो है अभी समाव में नहीं नहीं हैं, इस कहानी में अभी और तो बहुती मज़ेदार मज़ेदार कहानिया हैं, लेकि इन कहानियों को सुनने के लिए समझने के लिए आपको अगले क्लास में वेजिन होना होगा इसके तक तक के लिए बाबाई